राम राम जी सभीर पहनों को राधे राधे ये मुद्वा काफी टेंस दिल रहा है हाँ वही मुद्वा जबंगल सुतर के बारे में हैं कि विद्वा ओड़ते इन भाउतर पहन सकती है या नहीं पहन सकती है काफी बाते हैं कि क्यों पहन की है तो एक छोटे से कॉमेंट ने इतना बड़ा बावार फैला दिया है तो इसमें यह भी यहां पर एक मुद्धा हो सकता है कि जो भी आप कॉमेंट करते हों तो सो समझ कर किया गरो कि उसको पड़ा तोला जाए क्याते हैं न बोलने से पहले तोला जाए तो यह मुद्धा उठा हुआ है कि मंगल सो तरुसको नहीं पहनना चाहिए नाम तो मेक्सिका भी नहीं लुगी बहुत सारी वीडियो बनने लग रही है लगाताल सब देश सान्यारा मारा देश हरियाना हालाएं कि मैं हर्याने से नहीं हूँ लेकिन हर्याने से सटे हुए ही छेतर से हूँ दिल्ली में नजबगट छेतर से बिल्कुल पास में ही शाद 34-35 किलोमेटर ही दूर धासा और जजजर गाउं आ जाता है जजजर सहर जो है वह है तो थोड़ा सा तो मुझे भी पता है कि हर्याने में क्या क्या होता है कितने अच्छी संस्कृति है महां की क्योंकि दिल्ली और हर्याना मिक्सी है तो मैं बस यही कह रहे हूं कि यह मुद्दे है जो कि मंगल सुत्तर पहनना बिंदी लगाना वो अच्छे कपड़े पहनना यह वैसा पहनती है यह वैसा पहनती है इ इसमें इस बात पर मत जाओ, आप यूटूब पर आएओ, सोसल मीडिया पर आएओ, आप अपने यहां पर टैलेंट को दुखाने आएओ, ना कि किसी की चूगली करने, ना कि किसी की टांग खेचने के लिए आएओ, यहां आपना जो आपके अंदर कैलिबर है, वो दिखाओ, वो दिखाने के लिए आओ, ऐसे किसी के बारे में उल्टा सिधा बोलने का किसी को कोई अधिकार नहीं है, अरे आज का यूट तो ऐसा है कि हम अपने बच्चों को भी मंदर की कोई भी हुआ, कोई किसी को रोक नहीं सकता, रोकना भी नहीं चाहिए, आप खुदी ही कुछ तो औरते हैं, कुछ बहने हैं, हमार से कापी बड़ी है, वुजब है, वो भी अभी सोसल मेडिया में इसके बारे में उल्टा सिधा बोल रही है, लेकिन नहीं बोलना चाहिए, आपके घरवी, बेटी, बहुब, सब कुछ है, और बवान ना कर ऐसा किसी के साथ हो, कभी कु मुझे पता नहीं था, कि वह विड़ो है, उसका ब्यूटी पादर है, वो अपने संदूर भी लगाती है, और बिश्वे भी पहनती है, मंगल सुर्तर तो मैंने कभी ध्यान नहीं दिया, लेकिन वो गले में पहन रखा उसने कुछ, तो एक दिन ऐसे ही बात कर रहे थे, बा सुष्षर और अदर पहन, भी में आँ बेहन, झिस पारे में सोच रही है, कि मैंने मांग भा इल्टी हों है, और बिश्वे भी बेहन राखी है, इसका कारण यहीं ही है, कि मैं जहां रहती थी, वहां से तो मैं आ गई हूँ, क्योंकि ससुराल वालों ने भी परेशान कर दिया था, और ससुराल वालों तो किया ही किया, माईके वालों ने भी किया, और उसके बाद फिर मुझे तो अपने बच्चे पालने थे, पढ़ाना था, निखाना था उनको, इसलिए मैं मुझे दिव्टी पादर्स का को रस्त मैंने करी रखा था तो मैं दूसरे शेहर जाने के निजितकड में आने के बाद मैंने सोचा कि ये जो समाज है ये एक विदुहा को जीने नहीं देगा इस समाज में एक अकेली औरत को जीने का अधिकार जैसे लोग छीन ही लेते हैं उसको जीने नहीं देते हैं अगर वो अच्छे से रहती है तो भी नहीं जीने देते हैं इसलिए मैं ये सुछा का अपना सब कुछ डालती हूँ और भगवान की किरपा है मेरे उपर कि मेरे बच पहनती है पहनने दो उनकी भी खुशी है अपनी हाँ अमान लोग की मंगल सुत्र कहते हैं कि मंगल सुत्र जो है एक सुहा की निशानी है लेकिन अगर विज्ञानिक तोर पर या जैसे हमारे रिशी मुनियों के दुआरा एक बात मैंने कहीं पर पड़ी थी उसमें यह था कि म मंगल सुत्र का मतलब क्या है जब एक लड़की को ससुराल के लिए तैयार किया जाता है बेजने कि अपने इसकी शादी हो जाएगी तो यह अपने ससुराल चली जाएगी तब उसको मजबूत करने के लिए यह मंगल सुत्र होता है कि माईके में तो वह है बच्पन में माई तो वहां पर उसके पर प्वाबंदियां हो जाती है तो विश्मो ने इसका एक सलूशन निकाला आप भी कभी कहीं देखना पड़ना मैंने थोड़ा सा पड़ा था उसके बास वही बता रहे हूं कि मंगल ग्रह मजबूती का प्रतिक होता है और तो के लिए और तो उस इस कार मंगल को यानि कि मंगल अगर मजबूत होगा तो वह स्ट्रॉंग रहेगी उसके सरीर के अंग मतलब की सरीर के अंदर काफी जैसे रक्त का भी कलर रेड होता है यानि कि लाल होता है तो मंगल सुत्र में जो धगा भी रोय जाता है मोती भी रोय जाती है वह भी लाल रंके हो आजकल तो यह बना दिये हैं बलेक यानकी काले रंग के मोती डाल दिये हैं मंगल सुत्र लेकिन वेदिक पुराणों में यह है कि मंगल सुत्र इसलिए पहनाया जाता था कि एक पोरत को मजबूत उसके अंदर एक मजबूत ही आ जाए बाकी इतना ही जान मुझे है ज्यादा तो नहीं है फिर मैं सभी से हाथ जोड़कर यही कहती हूं कि जाने अन जाने में मुझसे भी कोई गल्त शब्द निकल गए हो तो शमा कीजिएगा अपनी छोटी बहन बड़ी बहन बेटी सभी जो भी आपने को आदर देना चाहते हैं प्यार देना चाहते हैं फिर मैं यही कह रही हूं कि इस मुद्दे को आप खतम कर दिया चाहें काफी लंबा खिच गया है यह मुद्दा अब इसको और आगे ना बढ़ाएं सबको अपना जीने का अधिकार है कोई कैसे भी जिए मर्यादा में रहेकर कोई कुछ भी कर सकता है मर्यादा में रहना सबको चाहिए और जो भी जिनों ने भी मंगल सुतर डाला हुआ है मर्यादा में ही है उनके भी बच्चे है बेटा है बेटी है और ठीक है अगर कोई गलती हो तो शमा चाहती हूं थिर मिलती हूं एक नई वीडियो में